तो नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सभी उम्मिद करता हूं सभी अच्छी होंगे और मैं हूँ आपका दोस्त समित लेकर आ चुका हूँ आप सबों के बीच ओडियो लैब सीरीज का पार्ट फोर पिछले पार्ट में हमने जाना ओडियो को मर्ज करना उमिद करता हूं कि पिछले वीडियो को देखकर आपने सीख लिया होगा कि ओडियो को इस प्रकार से मर्ज किया जाता है दोस्तों जितने लोग भी इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं निवेदाने कि आप हमारे प एक यूज़को का अभय क्यिक्स निटन ये जानेंगे लोग के लिए ये यूवव कर लग रहा हुगा क्योंकि सायद कुछ छोग इन सब चीजों का कभी यह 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 क्या मगर आफ सभी ङब user करने यह वाले हैं और यह आप के लिए बहुत ही अच्छी चीजे Pack Editor जिसे की आज हम जानने वाले हैं आफि यह Cat Editor होता क्या है और इसम की सबस्तों करना चाहते हैं सब्सक्राइब चलिए ज्यादा समय ना लेते हुए हम वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सब को बताना चाहेंगे कि हमारे टेकनिकल वाटसप गुरूप भी चल रहा है अगर आप सभी ने अब तक उस गुरूप में जूड़ा है तो जलसी जल्द गुरूप में किये अब ज्यादा समय ना लेते हुए सीरे सुरू करते हैं आजके इस वीडियो को कि टुटोरियल स्टार्ट नाव कि तो इस तो प्रेंट्स टेग एडिटर तो मैं आप सब बताता है तो किसी भी अगर आप ओडियो को सुनते हो कभी या फिर किसी भी एंपित्री आडियो को देखते हो इसके डिटेल में अगर जाओगे तो लिखा वा रहता है कि सॉंग का नाम क्या है यह कौन से एल्बम क है इसके lyrics क्या है किसी भी song गोगल में सच कर आपको मिलेंगे कि इस song के lyrics क्या है और इस song है स्वेज इस कब हुआ क्या है मतलब कौन से स्केल से ये इस सौंग है और इसके अलावा इसके composer कोन मतलब ये इतनी सारे पूरे detail वगरा लगा हुआ रहता है इस song में अगर आप सोंग को सर्च करोगा तो मिल जाएगा और कभी ना कभी इस प्रकार से आपने देखा भी होगा तो बस यही सेम चीजे टेग एडिटर हो सकता है कि अभी यह आपके यूज में ना आ है लेकिन वोईस में जरूर कभी ना कभी अगर आप म्यूजिक से जुड़े हु को फिछले वीडियो में हमने सिखा तो हम देखेंगे टेग एडिटर स्फर क्लिक करते हैं की इस पर क्लिक करने के बाद वही सेम प्रोसेस्स आपको अपना ना अगर आपका कोई खुद का सॉंग है या फिर आपका कोई कुद का कॉंटेंट है उस पर आप टेख लगा सकते है उस song में अपना photo लगा सकते हैं उस song में अपने song का नाम लेख सकते हैं album का नाम लेक सकते कब आपके दौरा release किया वो लेक सकते हैं और और भी बहुत कुछ कह रूप चैंटेट कर लेता हूं और खुछ सर्फ कर लया है तो इसे करने के बाद देखे कि इसा कितने सारे हैं आ रहे हैं अब यहां पर बहुत सरे आपसे आए तो सबसे पहले अप्सें आपको मिलेगा यह मौर अप्सें यह एल्प यह एडिट बॉक्स है यहां पर आपको को एल्बम का नाम लिखना है अगर आप का सोंग यह कोई किसी अल्बम से है अल्बम मतले एक साथ वह सारे सोंग को आप करना चाहते हो रखना चाहते हो तो एल्बम बनाना चाहते हो तो एल्बम का नाम है आप लिख सकते हो तो मैं आपको करकर नहीं बताओंगा मतलब कहां क् रेफिटर तो अलगते लगाचाatal और यहांट कीफ़ोल अगर फैक्चर नहीं लगा होगे ताईडिबोल्ट में रहेगा मतलि डिव evidence जो सिम्तिपट संटोन पर ड़ोगवरॉगफभ होई रहएद यहां से extend care तो अलग पिक्चर लगा सकते हो अपने सोंग के ऊपर कोई फोटो लगा सकते हो तो देखिए यहां पर आप इमेज को क्रॉप करकर लगा सकते हो स्वाइब करा सकते हो साथ यहां फैटर आप प्र्मिछ दोस्च właściट यहाँ आडियो लैब है तो यहां पर अब इसे हटाकर अपने आट रिस्ट का नाम भी लेग सकते हो इस पर क्लिक करोगे एडिट बॉक्स होल जाएगा अब लिख सकते हैं देकि अलबन में आटेश का नाम में हाँ लेखना किसी एक अर दिलेज हुआ है इसे लिखना इसके ज पूरा लेक्स लेंग्वेंज किस लेंग्वेंज में आपका सौंग या बीपियां की कौन से स्केल से यह सौंग है ताकि बाखी लोगों को असान पड़े धूड़ने में गाने में देखिए यतना कुछ करने के बार यह सेव का बटन है इस पर किलिक करोगे फिर सेव को सेव का बटन मिलेगा उस पर कि Lips करोगे धी सवागा चलिए वीडियो को ज़्वा नहीं करता हूं कि यह बहुत ही है आफ पर उमुद करता हो कि अब यह समझ में आभी लिए गया होगा तो इस प्रकार से आपका अगर खुद का कोई कोंटेंट है तुस पर आप अब ने सौंग का नाम अब सौंग को अगर आप जब भी रिलिज की हो जब भी अब कुछ से त्यार कि उसके यह को लिख सकते हो और भी ट्रेक नमबर एलबम नमबर सौंग के लिरिक्स यह सब को लिख सकते हो और कहीं भी पब्रिस कर सकते हो तो इस चीज के लिए सौंग एडिटर योज में आता है तो कभी ना कभी इसके आप सकता आप से बहुत जबर पड़